तो जिसे के हम अगर यह जो multi specialty hospital आ रहा है जो जिसमें आपको highest level of care जिसके लिए मरीजों को कभी दिल्ली जाना पड़ता था कभी कलकता जाना पड़ता था या विदेश जाना पड़ता था उस तरह का hospital यहां पर बनने जा रहा है जिसमें प्रमुक तोर पे heart का cancer का neuro का और जो facility तो हर facility रहेगी और state of art center रहेगा NABH, JCI के accreditation के level का उस thought process को लेके जो उन्हेने vision लेके जो चला था उसको अभी recently approval मिली है जो यहां का नक्षा पास हो गया है A.R.B.I. से permission मिल गई है और मिलने के 10 या 15 दिन हुए है अभी अभी वो हमारे हाथ नहीं लगा है हमने तही किया है कि next month 25th को इसका inauguration भूमी पूजन होगी और उसके बाद उसके next day से यहां पे construction शुरू होगा construction जो होगा वो ग्राउंड बेस्मेंट ग्राउंड से 7th floor तक का होगा जो के within two years complete होगा और within two years उसमें से ground और fourth floor functional होगा याने मोटा मोटा माने 20 साल के अंदर यहां पे state-of-art super specialty treatment यहां पे available होगा जो funds की दिक्कत थी और जो के प्रशासन से permissions की जो जरूरत थी वो सारे मिल रहे हैं central government state government से जो help मिल रहा है उससे लेके यह जो vision पूरा होने जा रहा है and it's really a proud moment for बुकारो के वो लोग भी बढ़ चड़ कर investment को लेके या किसी तरह की जो facility से बहुत ही उत्साहित है मैं कई डॉक्टरों से यहाँ पे मिला हूँ बुकारों के जो के अपने सेवा को लेके services को लेके पूरी तरह से तयार है यहाँ पे पूरे इंडिया से doctors आएंगे, state of out doctors आएंगे और यहाँ के लोगों को जो treatment cost है वो affordable बनेगा माने कि जो 5-6 लाग का खर्चा है वो यहाँ पे लाग देड दो लाग में हो जाएगा और जो गरीबों के लिए भी उन्होंने के क्ला रखा है कि वहाँ पे उनको सिवा विल बी इवन तो देम services विल बी पूराइट तो देम और यहाँ मैसल्फ आम वरी एक्साइट बिंग पार्ट अव थिस प्रोजेक्ट यहाँ अबट तो टेक उफ जो एक अनधर तो सो बैट का होगा लगबग मान के चलें अबट के नियर एराउंड प्रेजंट और फ्यूचर में अरउंड 500 बेट्स होंगे सुपर स्पेशालिटी के लिए जहां पे घरीब और अमीर अच्छे और मतलब बेस्-टू-बेस ने कि प्रयास की जा रही है और इस तरह से चीजें आगे बड़ी है और आने वाले दीनों में बुकारों के लोगों को जो है बाहर जाते हैं बैतरे रिलाज के लिए वो सिर्फ बुकाने के लोगों के लिए निये पूरे जारखन के लोगों के लिए ये बन रहा है and I'm sure the facilities जो यहां पर प्रवाइड की जाएंगे एक वो एक्जामपल रहेंगे इस model पे सारे पूरे इंडिया में hospitals बने वैसा यहां पे प्रयास किया जा रहा है and I'm sure with the hard efforts of the medical team with the medical family and of the people of Bukaro of the state government and especially our center government who has got a big vision ये पूरा होगा और पूरा होके रहेगा ये एक होस्पिटल है यहां पे हम कोई घर नहीं बना सकते एक होस्पिटल बनना है state of art hospital बनना है हमें चोटे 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 चीज़ों की permission लीप जाती है उसका वज़ा एक है देड़ साल तो हमें ARBI से permission लेने में लगा कि जो हम bunkers बनाना चाहते है state of art radiation machine लाना चाहते हैं और उसके बाद आपका fire का NOC हुआ ये pollution का हुआ क्योंकि देखे हमें एक जो बनाएंगे ऐसा हस्पताल बनाएंगे जो लीगली और साइंटिफिकली और रिसर्च बेस्ट और यह रहेगा तो यह जो टाइम स्पैन जो गया वह इसके वज़े से नहीं गया कि सरकार बदली है वह इसलिए गया कि हमें पर्मिशन्स लेनी होती है सारे पर्मिशन्स मिले अभी हमारे हाथ नहीं लगा है हम इतने उत्साहित हैं कि हम नेक्स लेवल पे जा रहे हैं और जो इन्वेस्टर्स थे हम सब लोगों ने मीटिंग भी की है हॉस्पिटल एक्विपमेंट्स में जाएंगे इसके बाद जो मशिनरी जाते हैं अगर पूरा टोटल कॉस्ट पूछेंगे तो इसमें आपको पता एक-एक मशिनरी बी 20 करोड की भी है है जैसे लीनियाक मशिनरी है पेट स्कैन है वह हम क्या कर रहे हैं जैसे के अनलोन और जैसे अगर मोटा मोटा करा प्रोजेक्ट बनेंगे जब तक पूरा प्रोजेक्ट बनेंगा लगवग छेसो करोड का बनेगा इस पूज़ेग्ट